नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam king पर। बहुत बहुत स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपके लिए लेकर आई हूँ साइंस के टॉप थर्टी क्वेश्चन जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जहां पर भी आपसे साइंस के क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको जो क्वेश्चन करवा रहे हैं वो आपके लिए बड़े ही यूजफुल रहेंगे, बड़े ही फायदेमंद रहेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर लीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा ताकि आपके जो भी डाउट है वो साथ साथ क्लियर होते चले। और डियर स्टूडेंट्स, वीडियो के लास्ट में कमेंट करके ये जरूर बताइएगा कि आज आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं और कितने आपके सही हैं। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास और जुड़ते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो डियर स्टूडेंट्स, आज का आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, किस तत्व की कमी से घेंगा रोग होता है? कौन से तत्व की कमी से डियर स्टूडेंट्स जो घेंगा नामक रोग है वो होता है? तो राइट आंसर का ऑप्शन डी आयोडीन। याद रखिएगा, आयोडीन तत्व की कमी से घेंगा रोग होता है। डी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए सेकंड आपका, डेंगू एक बुखार है जो उत्पन्न होता है तथा दूसरे मनुष्य में पहुंचता है। डेंगू एक बुखार है जो उत्पन्न होता है तथा दूसरे मनुष्य में पहुंचता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी वायरस और मादा एडिस मच्छर द्वारा। तो सी होगा आपका राइट आंसर। थर्ड है आपका, पावर ट्रांसफार्मर की कार्य प्रणाली का सिद्धांत डैश डैश पर आधारित है। किस पर आधारित है डियर स्टूडेंट्स? फैराडे के नियम पर आधारित है। पावर ट्रांसफार्मर की कार्य प्रणाली का जो सिद्धांत है वो फैराडे के नियम पर आधारित है। डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, उस प्रक्रिया का क्या नाम है जिसमें गैस सीधे ठोस सॉलिड वस्तु में परिवर्तित हो जाती है? तो क्या नाम है डियर स्टूडेंट्स उस प्रक्रिया का? Option A deposition, option A रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है आपका, आधुनिक आवर्त सारणी के पहले व दूसरे समूह को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर का ऑप्शन बी एस ब्लॉक कहा जाता है। बी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिएगा नेक्स्ट है सिक्स देखिएगा, यदि लोलक की लंबाई चार गुना की जाए तो लोलक झूलने की समय अवधि क्या होगी डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी दो गुना। बी होगी आपका राइट आंसर। चलिएगा नेक्स्ट है आपका, रडार सिस्टम में उपयोग की जाने वाली तरंगे कौन सी तरंगे होती है? क्वेश्चन है, रडार सिस्टम में उपयोग की जाने वाली तरंगे कौन सी तरंगे होती है? डियर स्टूडेंट्स राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, सूक्ष्म तरंगे होती है। ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, एक उड़ते हुए चक्के के प्रति सेकंड घूर्णन किससे मापी जाती है? डियर स्टूडेंट्स राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, स्ट्रोबोस्कोप। डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, सुबह का सूरज इतना गर्म नहीं होता जितना कि दोपहर का, क्योंकि क्या कारण है डियर स्टूडेंट्स? जो सुबह का सूरज इतना गर्म नहीं होता जितना कि दोपहर का होता है, इसका क्या रीजन है, क्या कारण है? तो राइट आंसर होगा सुबह के समय सूरज की किरणों को अंतरिक्ष में अधिक दूरी तय करनी पड़ती है, तो ऑप्शन डी रहेगा आपका राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, बेकिंग सोडे का रासायनिक सूत्र क्या होता है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर होगा option D, N A H C O three, D रहेगा आपका राइट आंसर। इलेवन देखिएगा, टाइफाइड बुखार किसके द्वारा होता है? जो टाइफाइड बुखार होता है वो किसके द्वारा होता है डियर स्टूडेंट्स? वो होता है जीवाणु के द्वारा, जिसको हम बैक्टीरिया भी बोलते हैं। ठीक है, जो टाइफाइड बुखार होता है वो जीवाणु के द्वारा होता है, बैक्टीरिया के द्वारा होता है। ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, निम्न में से कौन सा प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक है? तो राइट आंसर का ऑप्शन ए मच्छर। चलिए थर्टीन है आपका, विकासवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? विकासवाद का जो सिद्धांत है डियर स्टूडेंट्स वो किसने प्रतिपादित किया था? डार्विन ने किया था डियर स्टूडेंट्स, जिनका पूरा नाम चार्ल्स डार्विन है। ए रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है, याद रखिएगा डियर स्टूडेंट्स, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, यहाँ पर जो आपको क्वेश्चन करवाया जा रहे हैं ना वो आपके लिए बड़े ही फायदेमंद और बड़े ही उपयोगी रहने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक मेरे साथ बने रहिएगा। एक वस्तु पर लगाए गए गुरुत्वाकर्षण बल को क्या कहा जाता है? वजन कहा जाता है डियर स्टूडेंट्स। बी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए फिफ्टीन देखिएगा, फिफ्टीन क्वेश्चन आपका, हथेली पर रखने पर निम्न में से कौन सा तत्व पिघल जाएगा? हथेली पर रखने पर निम्न में से कौन सा तत्व है जो पिघल जाएगा? उपयुक्त दोनों, यानी गैलियम और बी और सीजियम बी, तो सी रह जाएगा आपका राइट आंसर।
चलिए नेक्स्ट आपका सिक्सटीन है, आयनिक यौगिक के गलनांक और क्वथनांक डैश डैश होते हैं। ऑप्शन ए उच्च होते हैं डियर स्टूडेंट्स, ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, बर्फ को पिघलने से बचाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? नमक का प्रयोग किया जाता है। डियर स्टूडेंट्स याद रखिएगा, बर्फ को पिघलने से बचाने के लिए नमक का प्रयोग किया जाता है। बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, तारे मुख्यतः किसके बने होते हैं? जो तारे होते हैं वो मुख्यतः किसके बने होते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स। हाइड्रोजन और हीलियम के बने होते हैं। डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, स्टेनलेस स्टील क्या है? स्टेनलेस स्टील है जो डियर स्टूडेंट्स वो क्या है? ऑप्शन सी मिश्र धातु है डियर स्टूडेंट्स, सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, लोहे की जंग डैश डैश होती है। तो कैसी प्रक्रिया होती है लोहे को जंग लगना डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर होगा रासायनिक प्रक्रिया। कौन सी प्रक्रिया होती है? रासायनिक प्रक्रिया होती है। बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक क्या है? कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक है डियर स्टूडेंट्स सिलिका, सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, आवर्त सारणी का आविष्कार किसने किया था? आवर्त सारणी का आविष्कार किसने किया था डियर स्टूडेंट्स? दिमित्री मेंडलीफ ने किया था। ए होगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है आपका, पृथ्वी की घूर्णन की गति क्या है? क्या है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर होगा option A 28 kilometre by minute, A रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, निर्वात में यदि लोहा, कागज और पत्थर गिराया जाता है, क्वेश्चन को समझिएगा उसके बाद आंसर लगाइएगा। निर्वात में यदि लोहा, कागज और पत्थर को गिराया जाता है तो पृथ्वी पर पहले कौन आएगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तीनों साथ आएँगे डियर स्टूडेंट्स, डी होगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है आपका 25, थर्मस फ्लास्क का आविष्कार किस वैज्ञानिक ने किया था? राइट आंसर होगा option A James Dewar, option A रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, बोलोमीटर एक यंत्र है जो मापता है। बोलोमीटर एक यंत्र है डियर स्टूडेंट्स जो मापता है, क्या मापता है? ऑप्शन बी ऊष्मीय विकिरण, बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं, क्योंकि जब बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाया जाता है तो टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं, उसका रीजन, उसका परिणाम, उसका कारण क्या है डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन ए दाग अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है। ए होगा आपका right answer. Sorry dear students, यहाँ पर दाब है, दाब होने पर, दाब अधिक होने से बर्फ का जो गलनांक है वो क्या हो जाता है, घट जाता है। ए रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है आपका 28, ऊंचाई की जगह पर पानी 100 डिग्री सेल्सियस के नीचे तापमान पर क्यों उबलता है, क्या कारण है डियर स्टूडेंट्स उसका? ऑप्शन ए, वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है अतः उबलने की बिंदु नीचे आ जाती है। ए रहेगा आपका राइट आंसर। 29 है आपका, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? चींटी के डंक में डियर कौन सा अम्ल पाया जाता है? ऑप्शन सी फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। सी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए आज का आपका लास्ट क्वेश्चन है, जंग लगने पर लोहे का भार पर क्या फर्क पड़ता है डियर स्टूडेंट? ऑप्शन बी क्या होता है, जंग लगने पर लोहे के भार पर क्या फर्क पड़ता है, वो बढ़ता है। बी होगा आपका राइट आंसर। डियर स्टूडेंट्स ये थे आज के आपके साइंस के टॉप थर्टी क्वेश्चन जो बार-बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और याद रखिए ये क्लास आपकी डेली मॉर्निंग में छह बजकर तीस मिनट पर यानी साढ़े छह बजे आपको डेली प्रोवाइड करवाई जा रही है, जिसमें आपको डेली ऐसे क्वेश्चन हम प्रोवाइड करवा रहे हैं जो बार-बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स डेली क्लास को अटेंड कीजिएगा साढ़े छह बजे और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और प्लीज अगर आप न्यू स्टूडेंट तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए डियर स्टूडेंट्स मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के साथ। तब तक डियर स्टूडेंट्स सभी को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम एंड टेक केयर।